पीनियल ग्लेंट यनि थर्ड आई एक्टिवेट करने का सबसे आसान प्रयोग देखे आज की निव जनरेशन सकसेस पानी के लिए थर्ड आई मेडिटेशन को बहुत जादा फालो कर रही है लेकिन उनके कॉमेंट्स देखकर मुझे लगता है कि उनका थर्ड आई मेडिटेशन ठीक से नहीं हो रहा है या फिर कुछ साइड इफेक्ट्स भी हो रहे हैं जैसे कि सिर्मत दर्द होना, दोनों आखों के बीच ओबीच वाइबरेशन होना या फिर सरका भारी होना करना है तो आखे बंद करके तीसरी आख पर ध्यान देना है जो माथे के बीच ओबीच है और बस कुछ दिनों के परियोग के बाद आपकी थर्ड आई एक्टिवेट हो जाएगी और आपे दुनिया के शक्तिशाली इंसान बन जाएंगे नहीं, ये ऐसा नहीं है ये आपके भीतर छुपी हुई एक संभावना है जो कि शूश्म है आप किसी इंसान की उस जगा पर चीरा फारी करके देखोगे तो आपको वहाँ कोई भी थाड़ाई नहीं मिलेगी मैंने कहा ये आपके भीतर छुपी हुई एक शूश्म संभावना है तो अब ये पारी चीज नहीं है आप ये जान गए ये आपकी भीतरी चीज है घटना भी भीतरी है तो जब ये एक्टिवेट होती है तो क्या होगा देखिए इसे एक्टिवेट होने के बाद आपको अपने भीतर ही परवेश मिलता है तब ही आप अपने आपको जान पाएंगे जब आपकी ये तीसरी आख खुल जाएगी देखिए अगर किसी सादक को समाधी में परवेश मिल जाता है तो समझो वह उसकी थर्ड आई की वज़े से ही मिलता है क्योंकि समाधी की इस दुनिया में जाना उसे देखना वहां का अनुभब करना ये आपकी इन दोनों आखों के बसकी बात नहीं है आपके शूश्म शरीर का या कहें शूश्म जगत का वो सभी अनुभब आपकी तीसरी आख की वज़े से होता है तो बिना थर्डाई open हुए आप सही माइनों में ध्यान में भी प्रवेश नहीं कर सकते आप समाधी में नहीं जा सकते इन फैक्ट आप अपने आपको नहीं जान पाएंगी आप अपने बारे में केवर उतना ही जान पाएंगे जितनी की आपको जानकारी मिली है जो की बाहर से मिली है स्वैम का अनुभब तो आपको नहीं होगा और बिना थरड़ाई एक्टिवेट हुए आप आप आउट ओ बाड़ी एक्सपिरियंस भी नहीं कर सकते एस्टर ट्रेवलिंग का एक्सपिरियंस आपको जबी होता है जब आपकी थरड़ाई एक्टिवेट होने लगती है आपने देखा हुआ किसी सन्यासी को जो भविश्य में होने वाली संभावना को पहले ही बता सकता है पास्ट में क्या हुआ होगा उसका सटीक अंदाजा लगा पाता है ये कुछ टैम ट्रेवल जैसा है इस प्रकार की सभी घटनाएं केवल जबी पॉसिबल है जब आपकी थरड़ाई एक्टिवेट हो जाएगी तो आज मैं आपको एक ऐसा ही आसान सा परियोग बताने वाला हूँ जिसके जरीए आप अपनी थरड़ाई को जल से जल एक्टिवेट कर सकते हैं तो इस परियोग को करने के लिए आपको इसका बेसिक पता होना चाहिए मतलब आप थरड़ाई एक्टिवेट करने का परियोग कर रहे हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि exactly आपकी थड़ाई है कहाँ पर मतलब यह आप थड़ाई open तो करना चाहते हैं आपको यही नहीं पता कि आपकी थड़ाई exactly है कहाँ पर तो आप जो भी ध्यान करेंगे वो आपका गलत ही होगा उससे आपकी थड़ाई उपन नहीं होने वाली तो basically आपकी थड़ाई कहा है एक छोटा सा experiment बताता हूँ आप जैसे भी बैठे हैं बेकुल वैसे बैठे रहिए अपनी आखो को हलका सा खोलिए आपकी आखें पूरी बंद भी नहीं होनी चाहिए और पूरी खुली भी नहीं होनी चाहिए हाँ इसे योग में नासागर द्रिश्टी कहा जाता है यानि आपकी आखें आदी खुली और आदी बंद अब आपको अपनी नाख का अगला हिस्सा देखने की कुशिश करनी है आपकी नाख की वो टिप बिल्कुल आखरी छोड उसके बिल्कुल बीचो बीच वहाँ देखना है आपको जब आप वहाँ देखने की कुशिश करेंगे तो आप पाएंगे कि इसमें आपकी आखें ना तो पूरी बंद होंगी और ना ही पूरी खुली होंगी कुछ देर देखने का परियोग कीजिए अगर आप उस बीच के हिस्से को नहीं देख पा रहे हैं तो आप उंगली से अपनी नाक के बिल्कुल बीचो बीच ऐसे टच कीजिए अब आप उसे देख पा रहे होंगे उसे देखते रहिए फिर उंगली हटा लीजिए फिर देखने का प्रयास कीजिए आप बीच बीच में अपनी नाक के बिल्कुल बीच के हिस्से को देख पाएंगे और फिर फिर ध्यान भटक जाएगा आप इसका प्रयास करते रहिए आप इसे कंचेनियों करते रहेंगे तो आपके नाक के वो इस हिस्से से जहाँ पर आप देख रहे थे वहाँ से एक लंबी सीधी रेखा आपके भीतर यानि माथे के बीचो बीच कहीं जाती दिखाई देगी वो चमकिली सी रेखा देखिए उस रेखा का कलर कुछ भी हो सकता है अब वो रेखा जहां समाप्त होती है आपके माथे पे आखो के बीचो बीच समझो वही आपका थरड़ाई पॉइंट है वही आपकी तीसरी आख है इस परियोग को करते हुए आपको अपनी आखो के बीचो बीच दर्द भी महसूस हो सकता है लेकिन कोई बात नहीं दर्द हो रहा है तो उसे होने दो आप इस परियोग को 2 या 3 बार करेंगे तो आपको exactly पता चल जाएगा कि आपकी थरड़ाई कहां पर है क्योंकि सबकी थरड़ाई exact एक ही जगा पर नहीं होती सबकी थड़ाई पोइंट वो अलग-अलग हो सकता है और जब आप इस परियोग को करेंगे और आपको जब पता लगेगा कि आपकी थड़ाई कहां पर है तो आप उस जगा पाएंगे कि वहाँ पर आपके ध्यान की उर्जा एक जगा खिची जा रही है वह वहाँ जमा हो रही है इकटी हो रही है जैसे ही आपको पता लग जाता है कि यह आपकी थड़ाई है आप उसे जान जाते हैं तो वह सक्रिय होने लगती है अब किसी भी चीज़ को एक्टिवेट होने के लिए या कहें सक्रिय होने के लिए उसे उर्जा की ज़रुरत पड़ती है एनर्जी की तो उस थड़ाई पर आपको प्रतीत होगा दिखाई देगा मतलब महसूस होगा कि वो आपके शरीर के भीतर से उर्जा खींच रही है और बिलकुर उसी जगा पर जा वो थड़ाई है अपनी और एक घेरा बना रही है क्योंकि उसे सक्रिय होने के लिए जितनी उर्जा चाहिए वो उतनी उर्जा जमा करेगी समझो वही आपका थड़ाई पोइंट है अब जब आप जान गए हैं कि आपकी थड़ाई कहां पर है तब आप थड़ाई मेडिटेशन कर सकते हैं आपका ध्यान बिल्कुल सही होगा चलिए इसका एक परियोग करते हैं आप एक आराम दायक जगा पर बैठ जाएए बिल्कुल आराम से रिलैक्स आपको पदमासन में बैठना है शरीर बिल्कुल सीधा याद रहे आपकी रीड की हड़ी सीधी होनी चाहिए शरीर कहीं से अकड़ा हुआ जटिलता या कहें टाइट नहीं होना चाहिए बिल्कुल स्थिर प्रकर्तिक जैसे मानो शरीर एक चावल की बोरी की तरह खाली रखा हुआ है आखें बंद रखिए अब अपनी सांसों पर ध्यान लगाईए सांसों को अंदर भार आते जाते देखिए आराम से हो सके तो अपनी स्वांसों की आवाज भी सुनने की कोशिश कीजिए क्योंकि वायू जब आपके भीतर प्रिवेश करती है और बाहर निकलती है इस स्वांस का भी एक घ्रशन होता है आपके शरीर के भीतर आप कोशिश कीजिए वो आवाज सुनने की जब आप स्वांसों पर ध्यान लगाएंगे तो आपके विचार नस्ट हो जाएंगे और जब आपके विचार नस्ट होते है तो आपको ध्यान के शक्ति मिलती है आपको वो शक्ति महसूस करनी है जो अब स्वासों के साथ आपके भीतर जा रही है और बाहर निकल रही है आपको व्यूजलाइस करना है कि जब आप सांस ले रहे हैं तो स्वास के साथ एक चमकदार चीज, एक एनरजी वो उपर की ओर जा रही है अब आप उस शक्ति को, उस एनरजी को बिल्कुल वहीं पर लेकर जाएए जहां पर आपकी थड़ाई थी अब आपको पता है कि आपके थड़ाई कहां पर है शक्ति को वहीं ले कर जाएए आपके पीनियल ग्लेंड उस शक्ति को अपने और आकरशिक करेगी उसे जमा करेगी आप इसी प्रकार से वहीं पर जहां पर आपकी तीसरी आँख है ध्यान करते रहिए करते रहिए कुछ दिर बाद आपको अपने स्वासों का भी बोध नहीं होगा स्वास छोटी होने लगेगी उसे छोटा होने दो ध्यान अपनी तीसरी आँख पर रखो करते रहो आपको जो भी दिखाई देता है दिखने दो जो भी अनुभब हो रहे हैं होने दो आश्चर्रे होने की आवशक्ता नहीं है आपको अपने भीतर उस शूश्म जगत का कुछ भी दिखे आपको घबराने की ज़रूत नहीं है जो दिखता है उसे दिखने दो आपको जो महसूस होता है होने दो अगर आपको कुछ नहीं भी हो रहा है तब भी आराम से साक्षी भाव में बैठे रहो उसे भी सुईकार करो अपने ही भीतर खोने की कुशिश करो आपको ऐसा कोई भी संकल्प नहीं करना है कि आप थड़ाई मेडिटेशन कर रहे हैं आप तीसरियां खोलना चाहते हैं आपके भीतर कोई इच्छा, कोई विचार नहीं होना चाहिए बस ध्यान की शक्ति वहां तक जाने दो जो एक्सपिरियंसिस, जो अनुभब मिल जाएं अच्छी बात है ना मिलें, तो भी कोई बात नहीं अगर ये यूनिवर्स, ये प्रकरती आपको कुछ देना चाहेगी तो आपको ज़रूर मिलेगा और अगर कुछ नहीं मिलता तो समझो सही वक्त नहीं आया इस परियोग को आप कुछ दिन कीजिए आपके पीनियल ग्लैंड या कहीं तीसरी आप एक्टिवेट करने के लिए ये एक्सपेरिमेंट जबरदस्त है अगर आप इस एक्सपेरिमेंट को करते हैं तो आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपकी थरड़ आई एक्टिवेट होने लगेगी याद रखना जब तक आपकी थरड़ आई एक्टिवेट नहीं हो जाती तब तक आप कोई साभी ध्यान कर लें अब जाहें विपसना करें या कोई साभी ध्यान वो सभी ध्यान केवल आपके लिए एक्सेसाइज है ध्यान में परवेश जब ही होगा जब आपकी third eye activate हो जाएगी उससे पहले की गई सभी किरिया है समादी में जाने से पहले की exercise है ध्यान के बाद होने वाले सभी अनुभवों के लिए ये के वाल एक परियास है एंड हाँ last में अच्छा होगा कि ये third eye meditation का परियोग आप किसी सिद्ध पुरुष या गुरु के सामने बैठ कर करें तो आपको जल्दी फायदा होगा बगी आपको third eye activate करने की विदी जाननी थी तो मैंने बता दी